जो मेरा हिम केयर का कार्ड बना है वो पहले एडमिट होने के बाद एक्सेप्ट करते हैं कि जो कि जिसके पास पैसे ना हो वो कहाँ पर जाए।
जोगिंदरनगर उपमंडल की तहसील लड़भड़ोल की ग्राम पंचायत सिमस के गरीब परिवार से संबंध रखने वाले सुनील कुमार को मदद की आवश्यकता है। सुनील कुमार किडनी की गंभीर बीमारी से जूझ रहे हैं। सुनील कुमार की उम्र 38 साल है। वो जब अपने दुख की दास्तां बताते हैं तो उनकी आंखें भर आती है।
मैं सुनील कुमार, ग्राम पंचायत सिमस का रहने वाला हूँ और मेरी निम्नलिखित बीमारी है कि बोलने का मतलब मेरी जो एक किडनी है बिल्कुल ख़राब हो चुकी है, दूसरी को फ़र्क पड़ गया है और साथ में पानी भरा हुआ है।
वो कहते हैं कि पिछले कई सालों से किडनी की बीमारी से जूझ रहा हूं, जिसके उपचार के लिए उनकी जीवन भर की जमा पूंजी खत्म हो गई है। कहा कि आगामी उपचार और टेस्टों के लिए बिल्कुल भी पैसे नहीं है।
और यहाँ गांव की तरफ से मेरे को जो पहले मेरे ऑपरेशन हुए हैं उसमें मेरे को गाँव वालों ने बहुत सहारा दिया, पर इस बार मेरे पास ना सीटी स्कैन और ना कुछ ट्रीटमेंट के लिए मेरे पास एक भी रुपया नहीं है।
सुनील कुमार को उम्मीद है कि जिस तरीके से सोशल मीडिया पर खबरों के जरिए वो जानते हैं कि ज़रूरतमंदों की लोग मदद करते हैं, उसी तरीके से कोई मेरी भी मदद करेगा। शायद इसीलिए वो अपनी खाता संख्या शेयर कर रहे हैं।
तो कृपा करके हाथ जोड़ के विनम्र निवेदन है कि मेरी नमस्कार, मैं सुनील कुमार, ग्राम पंचायत सिमस का रहने वाला हूँ और मेरी निम्नलिखित बीमारी है कि बोलने का मतलब मेरी जो एक किडनी है बिल्कुल ख़राब हो चुकी है, दूसरी को फ़र्क पड़ गया है और साथ में पानी भरा हुआ है। और यहाँ गांव की तरफ से मेरे को जो पहले मेरे ऑपरेशन हुए हैं उसमें मेरे को गांव वालों ने बहुत सहारा दिया, पर इस बार मेरे पास ना सीटी स्कैन और ना कुछ ट्रीटमेंट के लिए मेरे पास एक भी रुपया नहीं है। तो कृपा करके हाथ जोड़ के विनम्र निवेदन है कि मेरी सहायता की जाए। मैं आपका बहुत बड़ा आभारी रहूँगा। प्रदेश सरकार से ये है कि जो भी मेरे कार्ड बने हैं उसको तुरंत चलाया जाए, तो उसके लिए मैं बहुत धन्यवाद दूंगा अगर कार्ड चलेंगे। पहले भी मेरे ऑपरेशन हुए हैं उसमें जो भी मेरे टेस्ट वगैरह हैं सारे मेरे प्राइवेट हुए हैं, उसका मेरे को कोई समाधान नहीं मिला है। हाँ, जो मेरे ऑपरेशन हुआ है उसका मेरे को जितना भी एक दिन का खर्चा ऑपरेशन के टाइम पे हुआ है वो मेरे को ज़रूर मिला है, उसके लिए मैं मना नहीं कर रहा हूँ। बाकी जो भी मेरे टेस्ट हुए हैं अस्सी परसेंट जो टेस्ट हैं वो मेरे बाहर से हुए हैं, उसका मेरे को कोई साधन नहीं मिला। कि जैसे मैं हूँ, मेरे पास इस टाइम सीटी स्कैन के लिए पैसा नहीं है, तो मैं इस टाइम हाथ फैला के कुछ मांग रहा हूँ कि कुछ मेरे को सहायता दी जाए। मैं बहुत बड़ा धन्यवाद दूंगा।